Hello everyone, this is lecture 10 of our daily MCQ series और इसमें हम Animal Nutrition subject सबसे पहले कवर कर रहे हैं, जिसमें हम पहुंच चुके हैं Unit 4 के ऊपर। और जैसे ही यूनिट चेंज होती है, यानी यूनिट 1 से 2 आती है, 2 से 3 या 3 से 4 आती है, तो हम सबसे पहले उसके MCQs डायरेक्ट नहीं चेक करते हैं। हम क्या चेक करते हैं कि इस Unit 4 का मतलब क्या है, इस Unit 4 में क्या-क्या टॉपिक आते हैं और उन टॉपिक से रिलेटेड हम MCQs जो हैं उनको यहाँ पे सोल्व कराते हैं, ताकि आपको आइडिया हो कि ये सभी टॉपिक्स है, यानी कि Unit 4 में जो ये सभी टॉपिक्स हैं जो आगे हम क्वेश्चंस पढ़ेंगे, जब तक Lecture 11 Unit 4, Lecture 12 Unit 4, जब तक वो Unit 4 आता रहेगा, मतलब कि जो MCQs हैं वो सभी इन टॉपिक से रिलेटेड हम कंप्लीट कर रहे हैं, देख रहे हैं कि इन टॉपिक से रिलेटेड वेरियस स्टेट्स के अंदर किस तरह के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इन टॉपिक्स पे बनाए जाते हैं। ठीक है, इससे पहले लेक्चर हम स्टार्ट करें, आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि एक मोटिवेशन है ना, जो मोटिवेशन सिर्फ आपको ना रहे, थोड़ा सा मोटिवेशन मुझे भी आता रहे। आप सब में से जो भी मुझे जानते हैं, आप अच्छे से समझते हैं, जब मैं साथ में जुड़ता हूं तो फिर बहुत अच्छे से ही जुड़ता हूं, और किसी चीज को ठान लेते हैं तो फिर हम बिल्कुल उसको आखिर तक करके ही मानते हैं। और जैसा कि आपने पहले भी देखा होगा कि रात के बारह बारह एक एक बजे तक हम लाइव क्लासेस लेते थे HPSC के लिए भी, और यही कोशिश रहेगी कि ये जो MCQ series है इसमें सारे के सारे जो बच्चे हैं, सभी स्टेट्स के जो बच्चे हैं वो हमसे जुड़े और यहाँ पर एक दूसरे से हमें मिलने का मौका मिले। तो आप ट्राई कीजिए कि कमेंट्स करते रहें, एक दूसरे बारे, एक दूसरे के बारे में जानने का भी आप लोगों को मौका मिलेगा, एक दूसरे से आ, बातचीत करने का कि किस स्टेट में क्या एग्जाम चल रहा है, कि सिर्फ हमारे साथ जुड़ने की बात नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप सभी आपस में भी एक दूसरे से जुड़ें और जो वेटनरी कम्युनिटी है वो एक दूसरे के पास में आए, बजाय कि वो लेग पुलिंग वाला काम जो करते हैं लोग, वो वाला काम नहीं करना है हम लोगों को। ठीक है, तो उसके लिए बस इतनी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से। आप ये समझ लीजिए मैं ही सेल्फिश हो रहा हूं कि मैं अपने मोटिवेशन के लिए बोल रहा हूं कि हाँ यार आप इसमें ट्राई कीजिए, कमेंट करते रहें, साथ के साथ वीडियोस को लाइक करना ना भूला करें, क्योंकि एकमात्र जो ये वीडियोस हम बना रहे हैं आप लोगों के लिए बना रहे हैं, और आप लोगों की तरफ से अगर नहीं दिखेगा कि मुझे मोटिवेशन मिल रहा है तो आप अच्छे से जानते हैं मैं काम करता हूं तो रात के 1 बजे तक भी, 2 बजे तक भी करता हूं और वहां पे भी जाकर के लेक्चर बनाता हूं। अभी भी रात के 1 बजा हुआ है <laughs> तो आ, मेरा मोटिवेशन का आप ध्यान रखें प्लीज़, क्योंकि आप मेरे मोटिवेशन का ध्यान नहीं रखेंगे तो फिर मैं गायब भी जल्दी हो जाता हूं। ठीक है जी, चलिए तो इसी के साथ शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन अपना Unit 4 का। मेक श्योर कि वीडियो को लाइक करें आप, ताकि मोटिवेशन अप रहे सभी लोगों का, सिर्फ मेरा नहीं सभी लोगों का, जो हमने डिसाइड किया है कि ये बिल्कुल फ्री में देना है सभी बच्चों को, तो थोड़ा मोटिवेशन आप लोगों को हाई करना पड़ेगा। उसके लिए आप शेयर या लाइक कर सकते हैं, या दोनों चीजें भी करेंगे तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए बस बहुत हो गया, अब पहले क्वेश्चन पे आ जाओ। Which of the following involves the irreversible, अब आप बोलेंगे सर टॉपिक नहीं बताए, स्क्रीन पे रखा था, लो स्क्रीनशॉट ले लो।
Processing of concentrates, processing और रफेज कैसे होती है, feeding experiments, feeding standards, conservation of feed through silage and hay, इनसे रिलेटेड एमसीक्यूज हम Unit 4 में देखने वाले हैं। ठीक है जी, चलिए आ जाइए पहले क्वेश्चन के ऊपर। अभी which of the following involves the irreversible destruction of the crystalline order in starch granules to make the surface of every molecule accessible to solvents for improving digestibility। तो सीधा सीधा ये क्या बात बोलना चाह रहे हैं, जो स्टार्च ग्रेन्यूल्स होते हैं उनको कौन इस तरीके से ब्रेक करता है कि इनका जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, जो क्रिस्टलाइन ऑर्डर में ये होते हैं, वो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर ही डिस्ट्रॉय हो जाता है। और वो कैसे डिस्ट्रॉय होता है, एक बार स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हुआ तो वो फिर इरिवर्सिबल है, वापस से वैसा वो नहीं बन पाएगा। मतलब इतने खतरनाक तरीके से इसको डिस्ट्रॉय करने वाला कौन सा प्रोसेस है। देखिए सभी प्रोसेस की मैं डिटेल में यहाँ पे बात नहीं कर सकता हूँ, वो डिटेल लेक्चर में बात करते हैं, बट कुछ कुछ एक आइडिया जो है इसके आसपास के आपके क्वेश्चन भी निकलेंगे, ये तो सोल्व हो ही जाएगा, वो मैं आइडिया देता चलूँगा क्योंकि इसकी लिमिटेशन भी रहती है, मैं हाफ एन आवर से ज्यादा नहीं ले सकता हूँ लेक्चर। तो देखते हैं, इसमें रिकॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, इसमें तो मॉइस्चर लेवल ही ऐड करते हैं, 2 हफ्ते के लिए रखते हैं उसको, उसकी सोल्युबिलिटी बढ़ाने के लिए कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन्स की, तो इसमें ऐसा कुछ क्रिस्टलाइन ऑर्डर का नहीं रहता है। ठीक है, एक्सट्रूडिंग, हाँ जी, इसमें क्या रहता है एक्सट्रूडिंग के अंदर, इसमें हीट, प्रेशर और मैकेनाइजेशन, इन तीनों चीजों का यूज किया जाता है। क्या करने के लिए, क्रिस्टलाइन ऑर्डर को, जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर रहता है स्टार्च में, उसको ब्रेक डाउन करने के लिए। तो आंसर क्या जाएगा इसका, यही जाएगा। पैलेटिंग आप सबको पता ही है, यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर बनाने के लिए पैलेट बनाए जाते हैं कंसिस्टेंटली, ताकि एक जैसे सारे के सारा जो भी फीड ले रहा है एनिमल सारा वो एक जैसा रहे, हम एक आइडिया लगा सके कितना फीड कंज्यूम किया है एनिमल ने, ठीक है, प्रॉपर उसकी स्टोरेज हो सके। इन का और भी काफी रीजन होते हैं, बट यहाँ पे इसको शुरू नहीं करेंगे क्योंकि आंसर भी नहीं जा रहा है। माइक्रोनाइजिंग में क्या है, जो इंफ्रा रेड रेडिएशंस होती हैं, जो इंफ्रारेड रेडिएशंस होती हैं उनकी हेल्प से क्या जेलेटिनाइजेशन किया जाता है। जेलेटिनाइजेशन से बेसिक मतलब यही है कि जो स्टार्च ग्रेन्यूल्स है उनको क्या, उनको ऐसा बना दिया जाता है कि उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से उसकी डाइजेस्टिबिलिटी है, जो एंजाइम्स को एक्सेसिबिलिटी है उस स्टार्च की, वो बढ़ जाएगी। पूरा डिटेल में बात करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है, जब जरूरत पड़ेगी बताऊँगा आप लोगों को। बस इतना याद रखें, माइक्रोनाइजिंग में इंफ्रारेड रेज को यूज किया जाता है जेलेटिनाइजेशन के लिए। इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है कि जो एक्सट्रूडिंग में हो रहा है क्या क्रिस्टलाइन ऑर्डर ब्रेक नहीं होता है इसमें, ये डिफरेंस होता है इसके अंदर। ठीक है जी, पैलेटिंग में आपको बता दिया कुछ खास नहीं है, बच्चे बच्चे को पता होता है। रिकॉन्स्टिट्यूशन में क्या करते हैं, वही 25 टू 30% मॉइस्चर लेवल राइज कर, रेज कर देते हैं उसका, और उसके बाद उसको 1 से 2 हफ्ते तक इसको रखा जाता है ताकि सोल्युबिलिटी जो है कार्बोहाइड्रेट्स की या प्रोटीन की वो बढ़ जाए, और वो जो फीड कंज्यूम करे एनिमल उसकी वजह से क्या हो, उसकी वजह से एंजाइम्स को वो ज्यादा एक्सेसिबल हो ताकि उसका डाइजेस्टिबिलिटी इंक्रीज हो जाए फीड का। ठीक है साहब, एक्सट्रूडिंग में क्या है, या एक्सट्रूशन ऑफ फीड भी इसको बोल देते हैं। ये अपना आंसर क्यों जा रहा है, क्योंकि ये क्रिस्टलाइन ऑर्डर को ब्रेक करता है स्टार्च ग्रेन्यूल्स के। ठीक है साहब, इतनी सी बात है। अब ये जो दो तीन चीजें मैंने ऐड की हैं मैं एक्स्ट्रा आप लोगों को जो बताए हैं पॉइंट्स, ऐसे नहीं कि मेरा मन कर रहा था बोल दिया, आगे क्वेश्चंस में वो आने वाले हैं, जब हम क्वेश्चंस को पढ़ेंगे तो अपने को लगेगा हाँ हमारा तो रिवाइज हो रहा है, हमें आंसर पता था पहले से। ठीक है साहब, चलिए अब सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। What is the primary reason for feeding urea treated straw? भाई जो स्ट्रो होता है उसको यूरिया के साथ ट्रीट करके फीड करते हैं, इसका क्या primary reason for not feeding, sorry I am so sorry, मतलब इसका भी रीजन होता है यूरिया के साथ स्ट्रो को क्यों डालते हैं, वो एक अलग क्वेश्चन बनता है, मेरा उधर फोकस चला गया था। बट यहाँ पे तो ये पूछ रहे हैं कि यूरिया ट्रीटेड स्ट्रो को काफ्स जो रहते हैं उनको फीड क्यों नहीं करते हैं। सबको पता है कि सिक्स मंथ का जो सिक्स मंथ से लेस जो होता है काफ, उसमें र्यूमन जो है वो प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं होता है, उसमें यूरिया डालोगे तो टॉक्सिसिटी हो जाएगी, बेचारे का र्यूमन ही पूरी तरह से फंक्शनल नहीं है, अभी इसे यूरिया डालने लग जाओगे तो क्या होगा, या फिर यूरिया ट्रीटेड जो स्ट्रा है, स्ट्रो है, उसको देने लग जाओगे काफ को तो वो टॉक्सिसिटी हो जाएगी, डायरिया हो जाएगा, तो मतलब प्रॉब्लम हो जाएगी कोई, मतलब उसको फंक्शनल तो होने तो पहले छह महीने का तो होने तो बेचारे को। तो क्या बोलना चाह रहा है, सीधा बी आंसर जाएगा, calves require an adaptation period to urea treated straw. और अडप्टेशन कैसे होता है, कितने परसेंट से लेकर के कितने दिनों में इतना परसेंट यूरिया डाल करके इतने तक जाना होता है, वो सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, बार बार नहीं करेंगे यहाँ पे क्योंकि टाइम कम है थोड़ा सा। Third question, the stages involve in processing of animal feed include. भाई जो फीड की प्रोसेसिंग करते हैं उसमें उसकी सीक्वेंस बता दो, बेसिकली ये बोलना चाह रहा है। चलो देखते हैं। Receiving and cleansing of the raw material, ठीक है, सबसे पहले तो यही होता होगा ना, रिसीव कर रहे हैं फिर क्लीन कर रहे हैं, ठीक है साहब, समझ में आई बात। पैलेटिंग एंड क्रम्बलिंग, आप पैलेट बनाते होंगे, ठीक है भाई, दूसरा हो सकता है। Grinding and mixing of the ingredients, pellet बनाने के बाद तो क्यों ही ग्राइंड करेंगे, तो ग्राइंड जो है या मिक्सिंग जो है इंग्रेडिएंट्स की वो पहले होगी, ठीक है। Steaming and cooking of ingredient, अब स्टीमिंग के बाद तो क्या ऐसे पैलेट थोड़ी बनाएँगे, तो रिसीविंग पहला सही लग रहा है, फिर दूसरा क्या आना चाहिए, grinding and mixing of the ingredients, उसके बाद क्या उसका पैलेट बना दिया, उसके बाद जो भी ये बनाया था पैलेट या क्रम्बल जो भी बनाया था उसको हमने क्या किया, स्टीम से स्टरलाइज कर दिया, और जो कुकिंग थी उस इंग्रेडिएंट्स की उसकी कुकिंग कर दी, ठीक है। कुकिंग वर्ड से यहाँ पे थोड़ा वियर्ड लग रहा होगा आपको, बट आप सिर्फ एक फीड के लिए ना ले, इसमें क्या होता है ये जो स्टेप्स हैं ये सभी फीड्स के हैं, कुछ फीड्स में कुछ एक दो स्टेप्स नहीं होंगे, बट ओवरऑल जो मेन स्टेप्स हैं लगभग लगभग कुछ इसी तरीके से होते हैं, ठीक है। होपफुली समझ में आया होगा, कुछ ऐसा समझाने का नहीं है इसमें, मतलब बहुत ही कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, है ना। अगर आपने कभी नहीं भी पढ़ा होगा कुछ भी तो कॉमन सेंस से आप ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए जी फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं।
एमपीएससी में पूछा गया है ये 2019 में, in wet processing method the reconstitution of grain is done to raise moisture level. अब तो अभी मैंने बताया था आपको 25 टू 30% तक मॉइस्चर बढ़ाने के लिए हम किसको यूज करते हैं, रिकॉन्स्टिट्यूशन को। अभी रिकॉन्स्टिट्यूशन से याद नहीं आ रहा तो आप थोड़ा सा ध्यान कर सकते हैं, मतलब अगर मॉइस्चर में ऐड क्यों कर रहे हैं इसमें, वैसे तो यहाँ पे फीड की बात चल रही है वो बिल्कुल डिफरेंट है, बट रिकॉन्स्टिट्यूशन हम मिल्क में भी यूज करते हैं। जो मिल्क पाउडर होता है उसमें वाटर मिला करके, वो क्या रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क ही तो बोलते हैं ना, तो फीड के अंदर भी रिकॉन्स्टिट्यूटेड में वाटर ऐड कर रहे हैं, कितना, 25 टू 30%, कुछ ऐसा आपको थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाएगा उससे। चलिए जी, ओडिशा पीएससी में पूछा गया है ये question, grinding of grains increases the digestibility because of, सबको पता है अब क्या इसको ग्राइंडिंग से सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा, और ये लगा लीजिए ये कोई फीड था, इसकी ग्राइंडिंग करके इसको इतने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो अब ये वाले जो तीन हिस्से बने हैं इस, इसके यूँ ग्राइंड करने के बाद, पहले ये वाला जो एरिया था ना ये एक्सेस, एक्सेसिबल नहीं था एंजाइम्स का, क्योंकि ये आउटर सरफेस था इसका। अब ये वाला एरिया इंक्रीज हो गया है, ये भी इंक्रीज हो गया एक्स्ट्रा, और ये भी इंक्रीज हो गया है जो कि पहले नहीं था। इसकी वजह से एंजाइम की जो एक्टिविटी है उनको सरफेस एरिया ज्यादा मिल जाएगा काम करने के लिए, तो बहुत ज्यादा जल्दी, या इसका बोल दीजिए आप जल्दी डाइजेशन होगा या डाइजेस्टिबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। ठीक है जी, चलिए जी, तो what is the sixth question है, what is the main objective of pelleting. Pelleting का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है पैलेट बनाने का? हमने बात करी थी स्टार्टिंग में भी, कुछ छोटी मोटी बातें बताई थी, यूनिफॉर्मिटी, कंसिस्टेंट, जो कंसिस्टेंसी जो है वो सही हो जाती है उसकी, और भी मैंने बोला था कि दो चार पॉइंट होते हैं, लेकिन इसमें ये बोलना चाह रहा है कि जो मेन गोल है वो क्या होता है। अभी ऑप्शन पढ़ते हैं, एक आइडिया हो जाएगा। टू रिड्यूस, नहीं भैया फीड डेंसिटी तो कम नहीं होती, इतना हमें पता है, पैलेट से तो बढ़ती है वो। टू इंक्रीज डस्टीनेस मतलब कुछ भी, to densify grain with steam और मॉइस्चर, हाँ स्टीम मॉइस्चर यूज होता है हमें इतना पता है, और उससे डेंसिफाई भी करते हैं ग्रेन को, कैसे करते बताऊंगा। टू डिक्रीज पैलेटेबिलिटी <laughs> मतलब कुछ भी, मतलब पैलेटेबिलिटी डिक्रीज करने के लिए तो क्यों ही हम कुछ करेंगे, तो ऑप्शन इतने बुरे हैं, तो इसमें तो सीधा ही पता लग रहा है to, to densify grain with steam और मॉइस्चर। अब क्या पैलेटिंग में क्या बोल रहा है, उसमें हम डेंसिफाई करते हैं किसको, ग्रेन को, कि क्या यूज करके, मॉइस्चर या स्टीम यूज करके डेंसिफाई करते हैं। अभी आपको लग रहा होगा सर स्टीम दे रहे हैं, मॉइस्चर दे रहे हैं, डेंसिफाई कहां से हो रहा है, उसमें तो लूज होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। बिल्कुल सही जवाब है आपका, और ये सोच भी बिल्कुल सही है, बिल्कुल सॉफ्ट ही होना चाहिए। उसके मेथड्स के प्रोसेस, मतलब जो मेथड रहता है उसमें स्टेप्स क्या रहते हैं, मॉइस्चर ऐड करते हैं जब, तो उससे क्या होगा, उसकी softening of the raw material हो जाएगी। उसके बाद फिर जेलेटिनाइजेशन करते हैं, जिसमें हीट एंड मॉइस्चर यूज करते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, उसमें कोहेसिव फॉर्म में आ जाएंगे स्टार्च जो है, और ज्यादा कोहेसिव फॉर्म में वो आ जाएंगे, मतलब आपस में जुड़ने लग जाएंगे, बाइंडिंग उनकी अच्छी हो जाएगी। उसके बाद उनका हम कंप्रेशन करेंगे, कंप्रेशन करने के बाद कूलिंग करेंगे, and then we will dry it. तो उतनी कूलिंग और ड्राइंग, कंप्रेशन, वाटर ऐड किया, यानी मॉइस्चर या स्टीम से वाटर ऐड किया स्टार्च में, फिर उसका जिलेटिनाइजेशन कर दिया, तो मतलब उससे वो पास में आए, कोहेसिव फॉर्म में आए। उसके बाद क्या किया, उसका कंप्रेशन कर दिया और ज्यादा, और उसके बाद उसकी कूलिंग कर दी और फिर ड्राइंग कर दी। तो आप समझ सकते हैं अब डेंसिफाई कैसे हो रहा है पैलेट जब बनाते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। ऑप्शन क्या था उसका, to densify grain with steam और मॉइस्चर। कैसे डेंसिफाई हुआ, होपफुली समझ में आया होगा। सेवेंथ क्वेश्चन पे आइए, which of the following is a wet processing method for grains. इनमें से कौन सा मेथड ऐसा है जिसको हम क्या बोलते हैं, वेट प्रोसेसिंग मेथड, वो ग्रेन्स के लिए यूज करते हैं। सोकिंग से पता लग रहा होगा, सोकिंग में क्या करते हैं, पानी के अंदर डिप कर देते हैं, हो गया बस वेट प्रोसेसिंग। अब तो कुछ ऐसा है ही नहीं इसमें, ठीक है। अब दो मेथड तो होंगे नहीं वेट वाले, जब चार ऑप्शन में तो एक, एक ही सही होने वाला है। तो एट्थ क्वेश्चन पे आओ, which of the following methods involves exposing grains to steam under high pressure and then suddenly reducing it to atmospheric pressure. वाह भाई वाह, क्या क्या बात है। तो इसमें आपका जो आंसर है ये जाएगा एक्सप्लोडिंग। क्यों जाएगा एक्सप्लोडिंग इसमें आंसर, ये क्या बोलना चाह रहा है, ध्यान से सुनना। ये बोलना चाह रहा है कि ये आपका फीड है, इसको हम क्या कर रहे हैं, हाई प्रेशर स्टीम में रख रहे हैं। उसके बाद जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है मतलब उस पर छोड़ देते हैं उसको। बात नहीं समझ में आया, हंड्रेड परसेंट श्योर, थोड़ी सी कमी रहेगी बात में, फिर से सुनो। ये फीड है, इस पे बहुत ज्यादा हाई प्रेशर डाल दें, बहुत ज्यादा हाई प्रेशर, और एकदम से ये ढक्कन खोल देते हैं, ये समझ लो बस। और ये ढक्कन खोला तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो आ जाएगा ऊपर। अब उससे होता क्या है, इसमें हीट भी यूज करते हैं। दो बात ध्यान रखना, मैंने आपको एक्सट्रूशन में क्या बताया, इसको नोटबुक निकालो, लिख लो, ये तीन चीजें बड़ा कंफ्यूज करते हैं। अभी यहाँ पे डाउट और डिफरेंस क्लियर हो जाएगा इनका। एक क्या है, एक मैंने आपको क्या बताया था, एक्सट्रूडिंग मेथड बताया था। उसमें क्या करते हैं हम, हीट का भी यूज करते हैं, लिख लो पेन कॉपी के साथ, नहीं तो फिर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होगा बाद में, बुक से भी क्लियर नहीं होगा कंफ्यूजन। हीट भी यूज करते हैं, प्रेशर भी यूज करते हैं और मैकेनाइजेशन भी यूज करते हैं। क्या मैकेनाइजेशन भी यूज करते हैं। एक्सप्लोडिंग में क्या करते हैं, हीट और प्रेशर यूज करते हैं खाली। हीट यूज की, प्रेशर यूज किया इसके ऊपर, उसमें होता क्या, अब मैं पूरा डिटेल में बता रहा हूं, ध्यान से सुन लेना, बहुत ही ऐसे कहानी जैसा लगेगा बट प्रॉपर साइंटिफिक मेथड बता रहा हूं आपको। होता क्या है इसमें, ये फीड है, इसके अंदर खुद भी मॉइस्चर होता ही है, इस फीड के अंदर, इस फीड के अंदर खुद भी मॉइस्चर होगा। तो हीट अप्लाई कर रहे हैं, हीट अप्लाई यूजुअली क्या होता है, अगर सिर्फ हीट अप्लाई करते हैं ना तो इसके अंदर का मॉइस्चर जो है वो स्टीम में बदल जाता है, और जैसे ही वो स्टीम में बदलता है ना तो यूं इसको इनसाइड आउट क्या करता है, पलट देता है, जो कि किसमें होता है, पॉपकॉर्न बनाते हैं उसमें होता है। क्यों पॉपकॉर्न क्या प्रेशर कुकर में बनाते हो क्या? आप बोलोगे हाँ सर हम तो प्रेशर कुकर, मैं तो नहीं बनाता प्रेशर कुकर में, मैं तो कोई प्रेशर नहीं देता, एटमॉस्फेरिक प्रेशर में रखता हूं उसको, और वो जो तवा सा रहता है ना ऐसे करके यूं, उसमें थोड़ा सा तेल डालता हूं, वो तेल भी डालने की जरूरत नहीं होती, पॉपकॉर्न आप निकाल के डालोगे ना उसमें तेल ऑलरेडी अंदर ही आता है उसके, फिर भी किसी को ज्यादा चुल है तो वो घी डाल लो थोड़ा सा, और यूं यूं घुमाओगे ना सारे इनसाइड आउट बस्ट हो जाएंगे। उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको? उसको बोलते हैं पोपिंग। वो बेचारा पॉपकॉर्न है, मटेरियल ऐसा हो जाता है, बट ऐसे फीड्स में बहुत ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ता है। कितना देना पड़ता है अभी आगे आएगा, ठीक है। बट ये अभी आपको ये समझ में आया पोपिंग वाला। पोपिंग में मेथड क्या होता है, बहुत ज्यादा क्या दिया, हीट दिया, जो अंदर उसके वाटर कंटेंट था वो वाटर कंटेंट जो होता है वो क्या होगा, वो स्टीम में कन्वर्ट होगा और एक टाइम बाद ऐसे ऐसे इसको इनसाइड आउटसाइड क्या हो जाएगा, बस्ट आउट होकर के यूँ घुमा देगा पूरा, ठीक है जी। उससे क्या होगा, क्या होगा उससे सरफेस एरिया उसका इंक्रीज हो जाएगा, डाइजेस्टिबिलिटी बढ़ जाएगी। तो ये सारे मेथड डाइजेस्टिबिलिटी को इंक्रीज करने के होते हैं। अभी आप बोलोगे सर आपने एक्सट्रूशन में बताया, एक्सट्रूशन ऑफ फीड्स में, एक्सट्रूडिंग मेथड में बताया हीट, प्रेशर और मैकेनाइजेशन तीनों यूज करते हैं, ठीक है। पोपिंग में आपने ये बताया अगर हीट ज्यादा है तो स्टीम बढ़ेगा, स्टीम से इनसाइड आउट बस्ट आउट हो जाएगा। अब तीसरा मेथड सुनो जिसकी बात कर रहे हैं, जो यहाँ पे आंसर गया है एक्सप्लोडिंग वाला। अब बोलोगे अच्छा ये पोपिंग मतलब ये कुछ और था क्या? हाँ, पोपिंग और एक्सप्लोडिंग डिफरेंट मेथड होते हैं, बट यूजुअली बच्चे इनको एक ही समझ लेते हैं, एक ही मेथड है क्योंकि इनका प्रोसेस एक जैसा दिखता है। अब डिफरेंस क्या है वो सुन लो खाली। इसमें तो हीट प्रेशर मैकेनाइजेशन तीनों है, इसमें क्या है पोपिंग वाले में सिर्फ हीट है, और इसमें क्या है जो एक्सप्लोडिंग वाला बता रहा हूं इसमें हीट भी है और इसमें प्रेशर भी है। तो इसमें फर्क क्या है, इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, ये देखो डिफरेंस मैं बताता हूं। यहाँ पे हीट देंगे और प्रेशर भी बहुत ज्यादा देंगे हीट के साथ, उससे क्या होगा, जो लिक्विड फॉर्म है ना वो स्टीम में कन्वर्ट नहीं हो पाएगी। अगर हीट के साथ बहुत ज्यादा प्रेशर भी दे रहे हैं ना, जो लिक्विड है फीड के अंदर का वो स्टीम में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं फिर एकदम से पूरी हीट दी है एकदम से और प्रेशर भी बहुत ज्यादा दे दिया है, तो जो लिक्विड है वो लिक्विड की फॉर्म में रहता है, और फिर हम क्या करते हैं प्रेशर को एकदम से हटा देते हैं। क्या करते हैं, एकदम से प्रेशर को हटा देते हैं, और वो जो होता है जो लिक्विड उस फीड के अंदर वो एकदम से वेपराइज हो जाता है। क्या, एकदम से एकदम से वेपराइज हो जाता है, और जैसे ही वो एक्सप्राइज वो वेपराइज होता है तो उससे क्या होता है, वो एक्सप्लोड हो जाता है। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा एक्सट्रूडिंग में, पोपिंग में और एक्सप्लोडिंग में क्या डिफरेंस है। तीन चीजें हैं, हीट, प्रेशर और मैकेनाइजेशन इस वाले में, यहाँ पे एक्सप्लोडिंग में हीट और प्रेशर, और इसमें सिर्फ हीट, ठीक है, प्रेशर नाम आता होता है। होपफुली आपको समझ में आया होगा। अब इससे ज्यादा तो आसान कुछ नहीं हो सकता है। चलिए जी नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। What is the result of roasting grains? भैया रोस्ट क्यों करते हैं? जो भी इनहिबिटरी फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि प्लांट्स में क्या हो सकता है, फाइटेट्स हो सकते हैं, या फिर ट्रिप्सिन इनहिबिटर हमने पढ़ा था वो हो सकते हैं, उनको खत्म करने के लिए या कुछ एंजाइम्स को इनएक्टिवेट करने के लिए जो फीड के अंदर होते हैं। क्या एनिमल वाले नहीं, जो फीड के अंदर एंजाइम होते हैं वो क्या नुकसान कर सकते हैं, वो डाइजेस्ट कर करके कर करके कर करके डाइजेस्ट कर करके क्या करेंगे, उसका इतना अच्छा डाइजेशन कर देंगे कि एनिमल की बॉडी में अगर वो फीड दोगे आप तो उससे क्या होगा, जो फर्मेंटेशन है वो बहुत जल्दी होने लग जाएगा, और फर्मेंटेशन जल्दी होने लग जाएगा वो तो है ही, प्लस में जो स्ट्रेप्टोकोकस बोविस रहता है और जो आपका लैक्टोबैसिलस रहते हैं, ये बैक्टीरिया जो रहते हैं, ये क्या करेंगे, तो बहुत ज्यादा पहले ही फीड का डाइजेशन हो चुका है तो उससे क्या वीएफए तो निकलेंगे निकलेंगे, जो वीएफए के बाद ये वाले जो बैक्टीरिया हैं वो लैक्टिक एसिड भी प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा कार्बोहाइड्रेट अवेलेबल है। सिर्फ सारा का सारा फर्मेंट होकर के वीएफए वो एबीपी नहीं बनेंगे, तो ये वाले बैक्टीरिया भी काम करने लग जाएँगे। क्या ये वाले बैक्टीरिया भी काम करेंगे तो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होगा, लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होगा तो पीएच जो है रूमन का नीचे आ जाएगा, उससे रूमिनल फंक्शन जो है वो डिस्टर्ब हो जाएँगे। अगर बाहर कोई एंजाइम ऐसा काम कर रहा है जो बहुत ज्यादा डाइजेस्ट फीड को पहले ही कर देता है या कोई इनहिबिटरी फैक्टर है, तो उसके लिए क्या करते हैं हम, रोस्टिंग कर देते हैं ग्रेन्स की, ताकि उसको इनहिबिटरी फैक्टर से बचाया जा सके और एंजाइम्स के को इनएक्टिव किया जा सके जो जिनकी जरूरत नहीं है, ठीक है, फीड के अंदर। चलिए जी, होपफुली समझ में आया, कोई इतना बड़ा नहीं है। <clears throat> टेंथ क्वेश्चन पे आओ, Which dry processing method is the least expensive for reducing particle size of grain? यार ग्राइंडिंग कर दो, मैकेनाइजेशन ही कर रहे हैं उसमें, कर क्या कर रहे हैं हम, क्या कर रहे हैं, जैसे वो होता है चरखा जो घुमाते हैं गोल गोल, उससे क्या शेविंग कर रहे हैं ना, तो कौन सा खर्चा आ रहा है भाई उसमें, बढ़िया बॉडी बन रही है हमारी, इतना खर्चा भी नहीं आ रहा, और थोड़ी बहुत इलेक्ट्रिसिटी देके घुमाना ही पड़ रहा है, तो कौन सी बड़ी बात है। बाकी ये पोपिंग वोपिंग एक्सट्रूशन और ये सब करोगे तो क्या इनमें तो बड़ा स्टीम पता नहीं क्या क्या लगेगा इतने बड़े लेवल पे, तो बहुत पैसा भी लगेगा आपको, और पैसा लग गया तो क्वेश्चन ही खत्म हो गया। क्यों, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इकोनॉमिकल होना चाहिए, बहुत कम लिस्ट एक्सपेंसिव होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> इलेवेंथ क्वेश्चन पे आओ यार, Which method increases the solubility of grain carbohydrates and protein by raising the moisture content up to 25 to 30%, storing for 2 to 3 weeks? क्या अभी तो बताया, पहले ही बात हुई थी हमने। वैसे इसमें पहले वाले में रिकॉन्स्टिट्यूशन गया था और इस वाले में, मतलब पहले वाले में जब गया था हमने ये बोला था 25 टू 30%, जहां तक मुझे ध्यान है मैंने आपको वहां पे बता दिया था, उसको 2 से 3 हफ्ते तक रखते हैं, जिससे क्या फायदा मिलता है अपने को, सोल्युबिलिटी बढ़ जाती है, और सोल्युबिलिटी बढ़ जाती है तो जो एंजाइम्स की एक्सेसिबिलिटी बढ़ जाती है, उससे क्या उनकी डाइजेस्टिबिलिटी भी बढ़ जाती है। ट्वेल्थ पे आओ, What is the effect of gelatinization on grains? हम जेलेटिनाइजेशन बोल तो रहे हैं तब से, उस क्या इफेक्ट होगा यार, ऑब्वियसली उसकी डाइजेस्टिबिलिटी बढ़ रही होगी। देखते हैं कौन से ऑप्शन बता रहा है। मॉइस्चर कंटेंट बढ़ाता है, ठीक है भाई, इट रिड्यूसेस द पैलेटेबिलिटी, मतलब it improve digestion by breaking down starch granules. हाँ ये हुई ना बात, डाइजेस्टिबिलिटी की तो यही बात है। डिक्रीजेस द न्यूट्रिएंट अवेलेबिलिटी, मतलब ऑप्शंस में कुछ ऐसा है ही नहीं जिनमें हमें लड़ाई झगड़ा करना पड़े कि हाँ थोड़ा सा ऐसा कुछ, हाँ कि ये भी आंसर हो सकता है वो भी हो सकता है, सीधे आंसर जा रहा है। हाँ जी, Which processing method involves the application of dry heat at 370 to 425 degree Celsius for 15 to 30 second? ये देखिए टेम्परेचर अलग-अलग बुक में भी अलग-अलग मिल सकता है, बट ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, एक आइडिया उसके आसपास ही मिलेगा। ऐसा तो है नहीं कि ये 370 है तो उसमें 37 मिलेगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मिलता है, ज़्यादा टेंशन मत लिया करो, फ्लेक्सिबल रहा करो थोड़ा सा, ठीक है। तो इनमें से कौन सा मेथड ऐसा है, देखो सीधी सी बात है, माइक्रोनाइजिंग में क्या इंफ्रारेड रेज यूज करते हैं, तो इतना ज़्यादा टेम्परेचर तो मतलब भूल ही जाओ टेम्परेचर की बात तो। इसमें हीट, टेम्परेचर, मैकेनाइजेशन तीनों चीज़ें यूज होती हैं। और रोस्टिंग में तो मतलब रोस्ट ही कर रहे हैं, अब क्या उसमें टेम्परेचर थोड़ा ना 300 चाहिएगा। पोपिंग नाम से पता लग रहा है, पोपिंग वाले में मैंने बताया भी था आपको, पॉपकॉर्न में इतना नहीं चाहिए, बट फीड जब एनिमल फीड्स को ये करने की बात आती है, पोपिंग करने की बात आती है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर रेज करना होता है, क्योंकि ये जो मटेरियल है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। पॉपकॉर्न के अंदर जो कॉर्न रहता है वो, वो तो जल्दी हो जाता है, पॉप आउट हो जाता है, बट एनिमल फीड तो ऐसे पॉप आउट नहीं होगा ना। अगर आप रोटी ही चपाती जो होती है उसी को रख दोगे घी लगा करके, क्या वो वैसे पॉपकॉर्न की तरह घूम के आ जाएगी क्या? नहीं ना। तो उसके लिए एनिमल फीड जो होता है वो मटेरियल दूसरा है, तो उसके लिए टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा रखना पड़ता है। सारी चीज़ें पॉपकॉर्न नहीं होती इतनी आसानी से मान जाते हैं, ठीक है। लेकिन मेथड वही है पॉपिंग वाला जो पॉपकॉर्न में होता है। क्या मेथड था? ये है, लगा लीजिए, हीट दे रहे हैं नीचे से इसको या पीछे से आगे से, जहां से भी दे रहे हैं। उसके बाद क्या, इसके अंदर का वाटर स्टीम में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, इसको फिर बाहर निकल कर या इसको इनसाइड आउटसाइड क्या घुमा देगा बिल्कुल, ठीक है, बाहर निकल के। चलिए जी, क्योंकि इसमें प्रेशर भी नहीं रहता तो हीट ऑब्वियसली ज्यादा रहती है। फोर्टीन क्वेश्चन पर आ जाइए, what is the main purpose of chopping और शेफिंग रफेजेस? क्या पर्पज होता है कि यार सरफेस एरिया बढ़ जाए ताकि एंजाइम ज्यादा अच्छे से काम कर पाए, कोई बात ही नहीं है। चलिए जी, ऐसे तो क्वेश्चन का ऑप्शन भी देखने का मन नहीं करता क्योंकि सबको पता होता है वो। Fifteenth, which process involves the involves treating straw with urea to release cellulose from lignin bondage from digestion. अब सीधा सा क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है कि भाई ये बताओ इनमें से कौन सा प्रोसेस ऐसा है जिससे क्या, अरे बड़ी ये एक्चुअली क्या है कि अभी वो कट रही है ना जीरी वीरी, तो बड़े यहाँ पे इंसेक्ट हो रखे हैं और ये आज ओपन था तो एलईडी के सामने भी घूम रहे हैं, माफ कीजिएगा। चलिए जी, ये इनमें से कौन सा प्रोसेस ऐसा है जिसमें हम स्ट्रो को ट्रीट करते हैं यूरिया से, क्या करने के लिए, सेलुलोज को रिलीज करवाने के लिए। कहां से, जो ये लिग्निन के साथ है, लिग्निन सेलुलोज बॉन्ड जो होता है स्ट्रो में, क्या लिग्निन सेलुलोज जो बॉन्ड होता है उसको ब्रेक कराने के लिए। इसमें क्या करता है, ये मेथड बता देता हूं आपको। यूरिया ट्रीटमेंट होता है, यूरिया ट्रीटमेंट से क्या होता है, अमोनिया जो होती है ना वो रिलीज होती है, और जो अमोनिया होती है ना वो क्या करती है, that lignin is encapsulating the cellulose, तो इसको ये सॉफ्ट करने लगता है, ये सॉफ्ट कर देता है, और जो लिग्निन ये पकड़ के रखता है ना इसको सेलुलोज को, ये, ये जो सॉफ्ट करने के बाद क्या होता है, धीरे धीरे ये डिसरप्ट कर देता है इसको, तो इसका बॉन्ड वीक हो जाएगा और ये टूटने लग जाएगा। तो सेलुलोज जो है लिग्निन से हटेगा तो एनिमल को अवेलेबल हो जाएगा डाइजेशन के लिए, उससे एनर्जी मिलने लग जाएगी। तो बेसिकली समझ में आया, जो यूरिया जो स्ट्रो होती है उसको यूरिया से ट्रीट कर रहे हैं तो उसमें प्रोटीन कंटेंट तो बढ़ ही रहा है, प्लस में जो अमोनिया होती है वो लिग्निन सेलुलोज बॉन्ड को भी ब्रेक करवा करके सेलुलोज अवेलेबल करा देती है, तो उससे एनिमल का फायदा हो जाता है। ठीक है जी, फीड की न्यूट्रिएंट क्वालिटी अच्छी हो जाती है, ना कि सिर्फ प्रोटीन दे रहे हैं, उसमें क्या हो रहा है, क्या हो रहा है उसमें, उसमें साथ के साथ वो सेलुलोज वाला पार्ट भी बच रहा है, कार्बोहाइड्रेट भी थोड़ा ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है साहब। और उसी के लिए ना एक व्हाइट रोट फंजाई भी यूज करते हैं, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाएगा। लिग्निन सेलुलोज बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए एक फंजाई भी हम यूज करते हैं, जिसका बहुत ही बेहतरीन नाम है, दो जगह आने वाला है अभी क्वेश्चन में, अभी नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा हाइप कर रहा हूं उसको ताकि आप लोगों को लगे कि कौन से फंजाई होती है। वो व्हाइट रोट फंजाई होती है, उसको हम यूज करते हैं। एक वर्ड बता देता हूं, किसी को याद हो तो बता देना, लिख देना कमेंट में। क्रायो आता है उसमें, आगे नहीं बताऊंगा क्या है, आगे नहीं बताऊंगा क्या है, ठीक है। ये दूसरे वाला वर्ड है कि इसके पहले लगता है कुछ, पी से स्टार्ट होता है। तो ये फंजाई का नाम है, व्हाइट रोट फंजाई होती है। ये भी लिग्निन सेलुलोज बॉन्ड को ब्रेक करवाती है। और सबसे कमाल की बात आप लोगों को बताऊं मैं, ये 70% तक बॉन्ड्स को ब्रेक कर देती है। वाओ, मतलब देख रहे हो फंजाई का कमाल। चलिए अब 16 क्वेश्चन पे आ जाओ चुपचाप होके, बिना फंजाई वाला। What is the disadvantage of finally grinding fodder plants for pelleting? क्या डिसएडवांटेज है, एडवांटेज नहीं पूछ रही है। पैलेटेबिलिटी तो यार एडवांटेज होता है, बात ही खत्म हुई। अब रिड्यूस की बात एक ही में, ये improve salivary secretion, increase mastication time, हाँ ये थोड़ा डिसएडवांटेज हो सकता है, अभी मैस्टिकेट ज्यादा करना पड़ रहा है, ठीक है। अब इन दोनों में से थोड़ा सा देखते हैं, एक ये इसमें मैस्टिकेशन टाइम बढ़ रहा है, बड़ी जनरल सी बात बोल रहे हैं लेकिन मजा नहीं आ रहा। बी ऑप्शन में जाते हैं, reduced normal rumen functions and rumen pH. हाँ ये बात सही है, क्यों? क्योंकि वो सेम बात वही तो है जो हम बात कर रहे थे कि अगर कोई फीड है उसको एंजाइम बहुत ज्यादा डाइजेस्ट कर देता है, उतनी जरूरत नहीं है, उसके बाद वीएफए ज्यादा हो जाएंगे तो उससे क्या होगा, इतने मतलब, अ, वीएफए ज्यादा बोल रहा हूँ, वो कार्बोहाइड्रेट ज्यादा हो जाएंगे तो उनका फर्मेंटेशन तो ज्यादा होगा ही होगा, वो एबीपी तो निकलेंगे निकलेंगे, और प्लस में क्या निकलेंगे, साथ में लैक्टिक एसिड भी निकलने लगेगा, और लैक्टिक एसिड भी बढ़ेगा और इतना ज्यादा एसिड्स इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएंगे रूमन के अंदर, तो पीएच क्या होगा, लो हो जाएगा, उससे क्या होगा, रूमन जो फंक्शन है वो खराब होने लगेंगे। तो बेसिकली अगर फाइनली ग्राइंड भी कर रहे हैं हम प्लांट्स को तो सेम वही तो है, इजीली डाइजेस्टेबल हो जाएंगे। क्या जो रूमन के अंदर बैक्टीरियाज हैं उन पे अवेलेबिलिटी जो है बहुत ज्यादा मिलेगी एकदम से उनको, क्योंकि सारे के सारे क्या है फाइनली ग्राइंड किए हुए हैं और एक टाइम बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन होने लगेगा वीएफए का भी और लैक्टिक एसिड का भी, उससे क्या पीएच लो हो जाएगी, उससे रूमन फंक्शन खराब हो जाएगा। तो सीधा सा आंसर ये जा रहा है, reduced normal rumen function and rumen pH. मतलब बहुत ही इजी इजी से क्वेश्चन है। अब चलिए जी सेवनटीन क्वेश्चन पे आओ। Which method is the most economical and easiest for chemical treatment of roughage? अब यूरिया से ज्यादा सस्ता क्या ही होगा, यूरिया मिला दो ला करके, लिग्निन सेलुलोज वाला भी हो जाता है, केमिकल मेथड के अंदर आता है ये, ठीक है साहब। अब आते हैं एटीन क्वेश्चन पे। What is the purpose of white rot fungi in biological processing of roughage? Biological processing क्यों बोल रहे हैं इसको? जो हम फीड की प्रोसेसिंग कर रहे हैं ना, वो लिविंग थिंग को लेकर के, यानी कि फंजाई तो लिविंग थिंग है ना, नॉन लिविंग नहीं है ना यूरिया की तरह, तो क्या ये बायोलॉजिकल प्रोसेसिंग के अंदर आता है। तो व्हाइट रोट फंजाई को कहां पे डालते हैं हम? इसके ऊपर डाल देते हैं। किसके ऊपर डाल देते हैं? फीड के ऊपर डाल देते हैं, जिसके अंदर क्या लिग्निन सेलुलोज बॉन्ड होती है। किसमें होती है? स्ट्रो में होती है, और भी बहुत सारी चीजों में होती होंगी, ठीक है। तो अब ये बता दो सीधा सीधा पर्पज क्या है इसका।
To increase the moisture content बढ़ा क्या, टू इंप्रूव द पैलेटेबिलिटी हो सकता है बढ़ जाए, to reduce the protein content, protein content कम तो क्यों ही करना चाहेंगे हम, to degrade lignin in lignocellulose straw, तो लिग्निन को अगर ये डिग्रेड कर देगा तो क्या होगा उससे, खाली आगे का सेलुलोज बच जाएगा जो कि कार्बोहाइड्रेट है बेसिकली। क्या, क्या हेल्प मिलेगी इससे, न्यूट्रिएंट जो है ज्यादा अवेलेबल हो पाएँगे एनिमल को, ठीक है। सीधा सीधा आंसर जा रहा है, स्पेसिफिक तो मतलब जरूरत नहीं है जनरल आंसर्स पे जाने की अपने को। ये आओ नाइनटीन क्वेश्चन में क्या बोलना चाह रहा है, what temperature range is used for the dehydration of roughage in dehydrator. जो रफेज होते हैं उनको डिहाइड्रेटर में रख करके मॉइस्चर कंटेंट हम उनका कम करते हैं, तो ये पूछना चाह रहे हैं जो डिहाइड्रेटर्स हैं उनका टेम्परेचर क्या रहता है जब हम डिहाइड्रेशन करते हैं, specially in the case of roughages. तो सीधा सीधा याद करना है, ये इसमें कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं है, 300 से 500 तक रहेगा, जिसको हम सेल-, डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करेंगे तो क्या बोल सकते हैं, 142 से लेकर के या सॉरी 149 से लेकर के 242 डिग्री सेल्सियस, ठीक है जी। क्या 149 से लेके 242 डिग्री सेल्सियस बोल दो या 300 से 500 फ़ारेनहाइट बोल दो। अब ये थोड़ा ऊपर नीचे सब जगह हो सकता है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, अपने को फ्लेक्सिबल रहना है ना, ज़्यादा एंग्सियस मत होने लगा करो, थोड़ा बहुत डाटा इधर उधर मिले तो। ट्वेंटी क्वेश्चन पे आ जाओ यार। Which of the following fungi can degrade 60 to 65 to 75% of the lignin in lignocellulosic straw? यानी जो स्ट्रो हैं जिनके अंदर लिग्निन सेलुलोज वाला बॉन्ड होता है उसके 65 टू 75% तक बॉन्ड्स को ब्रेक कर देती है फंजाई, ठीक है। कौन सी फंजाई है? व्हाइट रोट फंजाई है, ठीक है। क्या नाम है? अभी बताया था आपको, क्रायोसोस्पोरियम, ठीक है, क्रायोसोस्पोरियम और फेनेरोचीट, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है जी। स्पीसीज जीनस इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, जिसको क्रायोसोस्पोरियम याद हो गया इसके चांसेस बहुत कम है कि ऐसे बोल देंगे कि फेनेरोचीट, यही बता दो बस, सिर्फ आपसे पूछने लग जाएँगे जीनस क्या, फिर तो किंगडम पूछ लेंगे, वो मतलब एक अलग चीज होती है। तो आपको क्रायोसोस्पोरियम भी याद रहेगा तो चलेगा, बट फेनेरचीट ऐसा कुछ था, एक बार थोड़ा सा दिमाग में डाल लेना, कम से कम पी तो याद रहेगी इसका, और कुछ नहीं तो। तो इसकी देख रहे हो आप कितनी खास बात है, 60 टू 75% ऑफ द जो लिग्निन है, लिग्निन सेलुलोजिक बॉन्ड में, उसको वो क्या कर देगा, डिग्रेड कर देगा। तो क्या बचेगा, सेलुलोज, वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट, मतलब कि न्यूट्रिएंट की अवेलेबिलिटी जो है एनिमल में इसने बढ़ा दी है। तो चलिए आपका, अ, Lecture 10 यहाँ तक ही, आप लोगों से मिलते हैं Lecture 11 में, और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कुछ कमेंट्स करना मत भूलिएगा, ताकि आप लोगों को भी मोटिवेशन रहे और ज़्यादा लोगों से हम मिल पाएँ और हम लोगों को भी मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you so much guys.